Subscribe GS Gyan Tube channel and click on bell icon to get every latest new updates. Hello friends, आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो कि Human Development Index 2020 है। यहाँ से आपको हर एग्ज़ाम्स में एक क्वेश्चन कम से कम देखने को मिलते हैं, तो इसमें किस तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं हर तरह से हम इसमें देखेंगे। तो पहला है आपका इंडिया का जो रैंक है HDI में अब वन थर्टी वनवा स्थान हो गया है, यानी 189 कंट्री में से अब इंडिया का रैंक वन थर्टी वनवा हो गया है। पिछले साल 129 रैंक था, जो कि अब दो रैंक पीछे होकर के अब वन वन थर्टी वनवें स्थान पर इंडिया पहुंच गया है। तो आपको ये ध्यान रखना है, पूछा जाता है कि इंडिया का रैंक क्या है, तो 2020 के हिसाब से अगर पूछा जाएगा तो आप बताएंगे 131वें स्थान पर हैं। टोटल कंट्री को जो शामिल किया गया है 189 कंट्री को शामिल किया गया है। कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये Human Development Index कौन जारी करता है, तो आपको याद रखना है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी यूएनडीपी द्वारा ये रिपोर्ट जारी की जाती है। तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं। और तीसरा क्वेश्चन ये बन सकता है कि इसमें क्या चीज़ें शामिल की जाती हैं, तो इसमें हेल्थ को शामिल किया जाता है, एजुकेशन को शामिल किया जाता है और इनकम को, यानी तीन पॉइंट्स आपको ये ध्यान रखना है जो कि HDI तैयार करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पर हम फर्स्ट रैंक की बात करें तो सबसे पहले स्थान पर नॉर्वे है, दूसरे स्थान पर आयरलैंड है, तीसरे स्थान पर स्विट्ज़रलैंड, चौथे स्थान पर हांगकांग, पाँचवें स्थान पर आपका आइसलैंड है। इंडिया का रैंक है आपका वन थर्टी वनवा और सबसे नीचे यानी वन एट्टी नाइनवें स्थान पर नाइजर है। तो ये भी आपको डाटा याद रखना है। इंडिया अब एक सौ इकतीसवें स्थान पर दो रैंक पीछे चला गया है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, इन्हीं के आसपास में सारे क्वेश्चन बनते हैं जो पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखना है। पहला आपको याद रखना है कितने रैंक पर इंडिया का है, दूसरा आपको याद रखना है कितने कंट्री को शामिल किया गया है, ये 2020 का डाटा है, कौन जारी करता है, ये यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है। इसमें क्या-क्या शामिल है, हेल्थ, एजुकेशन और इनकम को शामिल किया जाता है। फर्स्ट रैंक में नॉर्वे है और इंडिया का रैंक वन थर्टी वनवा है और सबसे नीचे जो है नाइजर है। ये इतने पॉइंट्स आपको याद रखना है, इसी के आसपास क्वेश्चन बनते हैं। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपके पास कोई क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हमारे एग्जीक्यूटिव स्टाफ आपके सवालों का जवाब जरूर देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए GS Gyan Tube चैनल से जुड़ने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।